Audio Jungle.
प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत प्रदेश में निर्मित होने वाली दर्जनों सड़कों की परियोजनाओं को केंद्र से फॉरेस्ट क्लियरेंस नहीं मिलने की वजह से रद्द होने का समाचार जहां जयराम ठाकुर सरकार की अक्षमता को दर्शाता है, वहीं भाजपा के डबल इंजन सरकारों की हैकड़ी की भी हवा निकालता है। कांग्रेस प्रवक्ता प्रेम कौशल ने समाचार पत्रों में प्रकाशित उस समाचार जिसमें केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा ऐसी परियोजनाओं पर 16 जुलाई से धन खर्च न करने की बात कही गई है, का हवाला देते हुए कहा कि प्रदेश में अफसरशाही के ऊपर मुख्यमंत्री की कोई पकड़ नहीं है और अधिकारी विकास परियोजनाओं के प्रति जहां लापरवाह है, वहीं मुख्यमंत्री की प्रशासनिक अनुभवहीनता तथा दृढ़ इच्छा शक्ति के अभाव के चलते प्रदेश लगातार विकास में पिछड़ता जा रहा है। कौशल ने कहा कि प्रदेश में रेलवे नेटवर्क का विस्तार करने का वादा करने वाली डबल इंजन सरकारें रेल तो दूर, परंतु ग्रामीण क्षेत्रों में बनने वाली संपर्क सड़कों तक की परियोजनाओं को क्लियर नहीं कर पा रही है। कांग्रेस प्रवक्ता ने कहा कि पहाड़ी क्षेत्रों में सड़क जीवन रेखा के समान होती है, परंतु ग्रामीण क्षेत्रों की इन सड़क परियोजनाओं पर रोक लगना केंद्र तथा प्रदेश दोनों सरकार की हिमाचल वासियों के प्रति उदासीनता को ही दर्शाता है।
कुछ समाचार पत्रों में प्रकाशित समाचार के अनुसार हिमाचल प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्रों में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत बनने वाली दर्जनों सड़कें जो हैं, उनकी फॉरेस्ट क्लियरेंस नहीं मिलने की वजह से भारत सरकार के ग्रामीण विकास मंत्रालय ने हिमाचल प्रदेश सरकार को 16 जुलाई से ऐसी परियोजनाओं के ऊपर धन खर्च करने के ऊपर रोक लगाने को कहा है। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। पहाड़ी क्षेत्रों में सड़कें जो हैं, वो एक तरह से जीवन रेखा है। मुख्यमंत्री की अनुभवहीनता, दृढ़ इच्छा शक्ति का अभाव आज प्रदेश के विकास के ऊपर भारी पड़ रहा है। और अफसर जो हैं, वो विकास परियोजनाओं को लेकर पूरी तरह से लापरवाही बरत रहे हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि प्रदेश में उनसे जवाब तलबी करने वाला कोई है नहीं। डबल इंजन सरकार का दम भरने वाले, हेकड़ी मारने वाले लोगों के शासनकाल में प्रदेश से संबंधित दर्जनों प्रोजेक्ट क्लियरेंस ना मिलने की वजह से रद्द हो जाएं तो अपने आप में ये घटनाक्रम जो है दोनों सरकारों के, हिमाचल और हिमाचल वासियों के प्रति रुख को उजागर करता है और हिमाचल के प्रति, हिमाचल वासियों के प्रति सरकार में बैठे लोगों को कितनी चिंता है, हिमाचल के विकास को लेकर सरकारें कितनी गंभीर हैं, ये अपने आप साबित होता है, अपने आप सिद्ध होता है। रेलवे नेटवर्क का वादा करने वाली सरकारें और पार्टी के शासनकाल में ग्रामीण क्षेत्रों के लिए बनने वाले जो लिंक रोड हैं, अगर उनके प्रोजेक्ट्स जो हैं उन पे रोक लग जाए, वो रद्द हो जाएं मंजूरी ना मिलने की वजह से, तो अपने आप ये सारी हकीकत को बयां करने वाली स्थिति है। माननीय मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी के शासनकाल में उनकी अनुभवहीनता की वजह से, अफसरों की मनमानी की वजह से प्रदेश लगातार विकास की दृष्टि से पिछड़ रहा है, पीछे जा रहा है।
पीएलटीवी के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।
Audio Jungle.